Welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर एट और ये एक्सरसाइज है 2.5 और इसके पहले के जो क्वेश्चन है उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया फैक्टराइज करने के लिए, तो हम यहाँ पे यूज करेंगे आइडेंटिटी और ये हमारा क्या होगा, तो x plus Y इसका होल क्यूब ये इक्वल हुआ करता है x cube plus y cube plus three x y, यहाँ पे हमारा क्या होगा x y x square y लीजिए और फिर थ्री एक्स वाई स्क्वायर लीजिए, ये हमारा होता है। तो अभी देखिए इसी पे हम लोग सेट करना है यहाँ पर। तो x के पोजीशन पे हमारे पास क्या यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ तो एट ए क्यू लिखा हुआ है ना, इसको थोड़ा सा हम लोग अरेंज करेंगे, है ना। इसको हम लोग क्या लिखेंगे, ये हमारे पास एट है तो इसको हम ले सकते हैं टू ए और इसका होल क्यू कर सकते हैं, कुछ इस तरह से कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास b है और b को b Q है, तो b Q है तो हम यहाँ पे b का होल क्यू लिख सकते हैं। और फिर हम यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर वाई और थ्री एक्स वाई स्क्वायर ये भी लेना होगा, तो हमने यहाँ पे थ्री नोट कर लिया। एक्स के पोजीशन पे क्या है, एक्स के पोजीशन पे हमारा है टू ए, ओके। तो हम यहाँ पे क्या नोट करेंगे, टू ए और इसका करेंगे स्क्वायर और मल्टीप्लाई करेंगे y के पोजीशन पे क्या हमारा b है, तो हम यहाँ पे b लिख दिए। ये हो गया। एक और टर्म हमारा ये बच गया है थ्री ए के जगह x के जगह पे टू ए और y के जगह पे हमारा क्या है b, b का हम क्या करेंगे स्क्वायर करेंगे। तो हमारा ये किस रूप में आ जाएगा, इस रूप में आ गया है, x के जगह पे टू ए और y के जगह पे b, इसका हम लोग होल क्यूब कर लिए। अब चूँकि यहाँ पे होल क्यूब है तो इसको हम थ्री टाइम्स नोट कर देंगे, that is a two a plus b, एक बार लिखा हमने, फिर से यहाँ पे लिखेंगे टू ए प्लस बी और फिर से लिखेंगे टू ए प्लस बी, और ये हम लोगों का आंसर हो जाता है। तो हमने कितने आसानी से यहाँ पे सॉल्व कर लिया। अब जो हमारे पास सेकेंड नंबर क्वेश्चन है ना, ये बिल्कुल सेम है, केवल यहाँ पे साइन का चेंज है। तो आप जानते हैं यहाँ पे अगर हमारे पास बीच में माइनस हो जाए, ठीक है, तो हमारा क्या हुआ करता है, यहाँ पे माइनस होगा और यहाँ पर हमारा माइनस होगा। कुछ इस तरह से हम लोग इसको लिख सकते हैं, जैसे x minus Y का होल क्यूब अगर है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं x cube minus y cube minus three x square y plus three x y square, इस तरह से। तो आइए हम लोग इस तरह से यहाँ पे सेट कर लेते हैं। ये हमारे पास सेम है, ओके, केवल साइन का चेंज हो रहा है। तो टू ए क्यू हमारा हो गया, फिर हम यहाँ पे माइनस में लेंगे बी का होल क्यू ले लेंगे, फिर हम लेंगे माइनस में थ्री टू ए इसका स्क्वायर करना होगा और यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे बी में, फिर प्लस हम लेंगे थ्री इंटू टू ए और यहाँ पे बी का स्क्वायर। कुछ इस तरह से हो गया। हमारा फॉर्मूला क्या सेट हो गया, टू ए माइनस बी इसका होल क्यूब। अब होल क्यूब तो इसको हम थ्री टाइम्स नोट कर लेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। ये हो गया टू ए माइनस बी, फिर से लिखेंगे टू ए माइनस बी और ये हमारा टू ए माइनस बी, इस तरह से आंसर हो गया। नेक्स्ट सॉल्व करते हैं। यहाँ पर फिर से हमारे पास माइनस का जो आइडेंटिटी है वही लगने वाला है। ओके, तो ये हमारे पास ट्वेंटी सेवन है ना, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिखेंगे थ्री का होल क्यूब, थ्री क्यूब लिखेंगे। और ये हमारे पास वन ट्वेंटी फाइव है, इसको लिखेंगे फाइव और a, five a whole cube. तो हमारे पास क्या आ जाएगा, one twenty five a cube, a cube आ जाएगा। अब यहाँ से हम लेते हैं माइनस में थ्री, एक्स के पोजीशन पे क्या है थ्री, तो हम यहाँ पे थ्री का स्क्वायर कर लेंगे और फिर मल्टीप्लाई करेंगे वाई के पोजीशन पे क्या है फाइव ए, ये इसका मतलब हो गया, इसको हमने यहाँ पे स्प्लिट कर लिया। फिर हम प्लस लिखेंगे थ्री, ए के पोजीशन पे तो थ्री ही है और बी के पोजीशन पे क्या है ना फाइव ए है, तो फाइव ए इसका हम स्क्वायर कर लेंगे। फिर हमारे आ चुका है, ये हमारा किस में आ गया है थ्री माइनस फाइव ए, इसका हमारा क्या हो जाएगा होल क्यूब हो जाएगा। फिर से इसको हम थ्री टाइम्स नोट कर देंगे और ये हम लोगों का हो जाएगा आंसर। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। यहाँ पर फिर से हम लोग को माइनस का लगाना पड़ेगा फॉर्मूला, तो ये सिक्सटी फोर है, इसको हम लोग फोर ए होल क्यूब लिखेंगे। ये ट्वेंटी सेवन है, यहाँ पे थ्री बी का होल क्यूब हमारा आ जाएगा। फिर हम लेंगे minus three into a, a के जगह पे क्या, एक्स के जगह पे क्या है फोर ए, इसका करना पड़ेगा स्क्वायर और मल्टीप्लाई करेंगे वाई के जगह पे क्या है थ्री बी, फिर लेंगे प्लस थ्री इंटू ए हमारा एक्स के जगह पे फोर ए और वाई के जगह पे थ्री बी, इसका हम लोगों को करना पड़ेगा स्क्वायर। तो हमारे पास ये किस तरह से आ जाएगा, ये आ जाएगा four a minus three b, इसका क्यूब हो जाएगा। इसको फिर से थ्री टाइम्स नोट करेंगे और यहाँ पे हम लोगों को हो जाएगा आंसर। चलिए एक और क्वेश्चन हमारा यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं। ये लास्ट क्वेश्चन हमारा कैसे होगा, ट्वेंटी सेवन पी क्यू है तो हम लोग यहाँ पे थ्री पी इसका होल क्यू लिखेंगे, माइनस में one upon two hundred and sixteen है तो वन अपॉन सिक्स और इसका हमारा क्या होगा क्यू हो जाएगा। फिर हम यहाँ पे लेंगे थ्री ए, ए के जगह पे हमारे एक्स के जगह पे क्या है थ्री पी है, तो इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, स्क्वायर कर लिया हमने और मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे b that is one upon six और फिर हमारा होगा थ्री ए, ए के जगह पे थ्री पी और बी के जगह पे वन अपॉन सिक्स, इसका हम लोग कर लेंगे स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे हमारा क्या बन गया है, ए बन गया है three p minus one upon six, इसका हमारा होल क्यूब हो गया, इसको थ्री टाइम्स लिखना पड़ेगा और यहाँ पे हमारा ये हो गया आंसर। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर एट के सारे क्वेश्चंस को यहाँ पे सॉल्व कर लिया।